नेक्स्ट हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, जो होम्योपैथी का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम के अकॉर्डिंग भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और क्लिनिकल प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग भी, क्लिनिकल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग भी, क्लिनिकल कॉन्सेप्ट को अपडेट करने के लिए, उसे इंटरप्रिटेट करने के लिए ये वाला जो कॉन्सेप्ट है मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। मैंने देखा है कि बहुत सारे homeopathic स्टूडेंट्स जो होते हैं वो डिग्री करने के बाद भी उन्हें ये प्रॉपरली इंटरप्रिटेशन या कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है कि ये मेडिसिन कौन से कैटेगरी को बिलोंग करता है, ये कौन से स्केल में बनाया गया है, ये किस पोटेंसी में बनाई गई है, इस स्केल का यूज़ करके कौन सी पोटेंसी बनाई जाती है। इन सब का जो है लैक ऑफ नॉलेज होता है। कुछ बच्चों को, कुछ लोग को होता है लेकिन कुछ लोग को नहीं होता है, ये मैंने अक्सर देखा है। तो आज हम देखेंगे एग्जैक्टली क्या कॉन्सेप्ट है, कौन-कौन से पोटेंसी को बनाने के लिए कौन सा स्केल और किस तरीके से हम लोग homeopathic medicine बनाने के लिए जो पैरामीटर्स यूज़ करते हैं वो मैं आपको आज बताऊंगा। जो हमारा टॉपिक है वो एग्जैक्टली क्या है, scales, scales of potentization. Scales of potentization मतलब पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस। फिर से मैं बताता हूँ, पोटेंटाइजेशन अपने आप में खूब बड़ा टॉपिक है, अभी आगे जाके हम उसे देखने वाले हैं। तो पोटेंटाइजेशन क्या है, एक प्रोसेस होती है जिसमें homeopathic मेडिसिन बनाई जाती हैं। जब भी आप सोचेंगे what is the meaning of potentization, तो पोटेंटाइजेशन क्या है, एक प्रोसेस होती है जिसमें homeopathic मेडिसिन बनाई जाती है। कैसे बनाई जाती है, एग्जैक्टली जो, जो क्रूड सब्सटेंस होता है, जो homeopathic medicine बनाने के लिए जो मेडिसिनल सब्सटेंस यूज़ करते हैं, उस मेडिसिनल सब्सटेंस में मेडिसिनल पावर होता है जो इनएक्टिव फॉर्म में होता है, उसे हम काय में कन्वर्ट करते हैं, एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। और इसके इनएक्टिव से एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए जो हम प्रोसेस कर रहे हैं कॉल्ड पोटेंटाइजेशन। तो पोटेंटाइजेशन एक प्रोसेस है जिसमें homeopathic मेडिसिन बनाई जाती हैं एंड एग्जैक्टली इसमें क्या करते हैं, इनएक्टिव जो मेडिसिनल पावर है उसे एक्टिव मेडिसिनल पावर में क्या करते हैं हम लोग कन्वर्ट करते हैं। एक प्रोसेस है जिसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, इनएक्टिव मेडिसिनल पावर को एक्टिव मेडिसिनल पावर में कन्वर्ट करते हैं। लेकिन इस प्रोसेस को करने के लिए इस प्रोसेस में डिफरेंट टाइप के पैरामीटर्स उपयोग किए जाते हैं। मतलब homeopathic medicine को बनाने के लिए डिफरेंट टाइप के स्केल या पैरामीटर्स का मापदंड दंड का उपयोग किया जाता है। पैरामीटर्स बोल दें, स्केल बोल दें, मापदंड बोल दें, इनका यूज़ करके homeopathic मेडिसिन बनाई जाती है। पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस तो कर रहे हैं, लेकिन उस प्रोसेस को करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कुछ स्केल या पैरामीटर्स का यूज़ करते हैं। तो हम ये आज जो टॉपिक है हम देखेंगे हम लोग एग्जैक्टली हम देखेंगे कि कौन-कौन सी स्केल, तो कौन-कौन से पैरामीटर्स हैं जिसका यूज़ किया जाता है किसमें, ड्यूरिंग पोटेंटाइजेशन या पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस में कौन-कौन से पैरामीटर्स, कौन-कौन से स्केल का यूज़ किया जाता है। ठीक, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। तो Scales Of Potentisation, Potentisation की प्रोसेस में कौन-कौन से स्केल यूज़ किए जाते हैं वो देखेंगे। या हो सकता है different scales of preparation of homeopathic drugs, बात एक ही है। इस पोटेंटाइजेशन को मैंने क्या बोल दिया, प्रिपरेशन ऑफ homeopathic ड्रग्स, मतलब homeopathic ड्रग्स को प्रिपेयर करने के लिए जो डिफरेंट टाइप के पैरामीटर्स, स्केल, ठीक है ना, मापदंड जो यूज़ किए जा रहे हैं वो आपको यहाँ मैं बताऊंगा। ठीक, हम लोग स्टार्ट करते हैं। आपको पता होना चाहिए कि होम्योपैथी में, होम्योपैथी में पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस में या मेडिसिन को बनाने के लिए, ड्रग को, मेडिसिन को बनाने के लिए बोल दूं या पोटेंटाइजेशन वर्ड बोल दूं, यदि मैं पोटेंटाइजेशन वर्ड बोल रहा हूं that means मैं किसकी बात कर रहा हूं, मेडिसिन बनाने की बात कर रहा हूं, ये आप समझ जाएं, ठीक है ना। तो मैं पोटेंटाइजेशन वर्ड यूज़ करूंगा तो आपको ऑटोमेटिकली समझ जाना है मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, प्रिपरेशन ऑफ homeopathic ड्रग के बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि पोटेंटाइजेशन प्रोसेस में क्या करते हैं हम लोग, homeopathic medicine बनाते हैं। तो homeopathic medicine को बनाने के लिए या पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस करने के लिए तीन स्केल का, थ्री टाइप के स्केल्स का, टोटल थ्री, टोटल स्केल्स कितने हैं, तीन हैं, या तीन पैरामीटर्स का यूज़ किया जाता है homeopathic वर्ल्ड में। homeopathic वर्ल्ड में इसके अलावा कुछ नहीं होता। homeopathic वर्ल्ड में कोई भी homeopathic medicine मुझे बनानी है, कोई भी homeopathic medicine को मुझे पोटेंटाइज करना है, तो सिर्फ और सिर्फ तीन टाइप के पैरामीटर्स का यूज़ किया जाता है। तीन टाइप के पैरामीटर्स, तीन टाइप के स्केल्स या मापदंड का यूज़ किया जाता है। पहला है Decimal Scale. कौन सा स्केल है पहला? Decimal Scale. पहला स्केल का नाम है Decimal Scale, जिसका रेशियो होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, वन रेशियो नाइन, जिसका प्रिंसिपल होता है वन रेशियो नाइन। मैं भी आगे आपको बताऊंगा। तो पहला जो स्केल है वो कौन सा है, Decimal Scale है, ठीक है ना। दूसरा है Centesimal Scale. दूसरा कौन सा स्केल है, Centesimal Scale. इसका प्रिंसिपल होता है वन रेशियो नाइन्टी नाइन, ऐसा लिखा जाता है, ठीक है ना। और लास्ट होता है न्यू मेथड हम बोलते हैं या न्यू स्केल भी हम बोलते हैं इसे, 50 millesimal scale. इसमें होता है वन रेशियो फिफ्टी थाउजेंड।
ठीक है ना। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। आज के बाद आपको, आपको कोई भी बोले homeopathic medicine में या homeopathic medicine को प्रिपेयर करने के लिए कितने टाइप के स्केल यूज़ होते हैं, पहला होता है Decimal Scale, पहला है Decimal Scale, दूसरा है Centesimal Scale और तीसरा है fiftysimal scale. Decimal scale, centesimal scale and 50 millesimal scale. Decimal scale का प्रिंसिपल है वन रेशियो नाइन, सेंटीसिमल का कितना है one ratio ninety nine and 50 millesimal का है वन रेशियो फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है ना। ये तीन पैरामीटर्स या तीन स्केल्स का यूज़ करके डिफरेंट टाइप की homeopathic मेडिसिन को क्या होता है, बनाया जाता है। और इन तीन स्केल्स का यूज़ करके हैनीमैन के टाइम से अभी तक जो है इन्हीं स्केल्स का यूज़ करके क्या कर रहे हैं, homeopathic मेडिसिन को बनाया जा रहा है। जो 50 millesimal scale है ये एक न्यू न्यू स्केल है, इसका यूज़ अभी थोड़ा कम है, लेकिन आज के ज़माने में पहले थोड़ा कम हो रहा था, लेकिन अभी के टाइम में 50 millesimal scale का भी, इस स्केल से भी homeopathic medicine का बनाना बढ़ रहा है। और homeopathic फिजिशियंस क्या है, इस से बनने वाले जो homeopathic मेडिसिन हैं उनका यूज़ भी कर रहे हैं, क्योंकि इससे में जो homeopathic medicine बनती है इनका जो रिजल्ट है पेशेंट को क्योर करने में वेरी मिरेकल, मिरेकल रिजल्ट हमें इसमें मिल रहा है, ठीक है ना। तो तीन स्केल है आपको याद होना चाहिए। आगे देखेंगे, ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ कि भाई homeopathic medicine बनाने के तीन स्केल हैं। आगे हम एक छोटा सा आपको यहाँ कॉन्सेप्ट बता दूं मैं आपको, पोटेंटाइजेशन प्रोसेस। हम इतनी देर से बात कर रहे हैं पोटेंटाइजेशन प्रोसेस homeopathic मेडिसिन बनाने की है। तो एग्जैक्टली दो टाइप की प्रोसेस होती है। पोटेंटाइजेशन की जो प्रोसेस होती है वो दो होती है, एक होती है ट्राइचुरेशन और एक होती है सक्शन। एक होती है ट्राइचुरेशन, दो मेथड होती है ट्राइचुरेशन एंड दूसरी होती है सक्शन, दो मेथड होती हैं। और इन दोनों मेथड में जो पोटेंटाइजेशन की हम बात कर रहे हैं, homeopathic medicine बनाने की बात कर रहे हैं, तो पोटेंटाइजेशन की जो प्रोसेस है या homeopathic मेडिसिन बनाने की जो प्रोसेस है वो दो टाइप की होती है। होम्योपैथी में दो टाइप की होती है और इन दोनों मेथड का यूज़ करके ट्राइचुरेशन एंड सक्शन दोनों प्रोसेस पोटेंटाइजेशन है। इन दोनों मेथड में इन तीनों स्केल या तीनों पैरामीटर्स का यूज़ करके homeopathic medicine बनाई जाती है। तो आज का आपको कंफ्यूज नहीं होना है। स्केल तीन पैरामीटर हैं, तीन स्केल हैं, decimal, centesimal and 50 millesimal scale है। लेकिन इन तीनों पैरामीटर्स का यूज़ करके हम लोग क्या करते हैं, homeopathic मेडिसिन बनाने के homeopathic मेडिसिन बनाते हैं, पोटेंटाइज करते हैं, ठीक है ना। तो पोटेंटाइजेशन की दो मेथड है, trituration and suction. Trituration and suction दो मेथड हैं और तीन स्केल हैं, ठीक है ना। तो इन दो मेथड्स में इन तीनों स्केल का यूज़ करके क्या है, homeopathic medicine बनाई जा रही है, ठीक है ना। तो जो आपको decimal, centesimal, 50 millesimal scale जो है ये सिर्फ पैरामीटर्स हैं, ठीक है, और ये पूरी की पूरी प्रोसेस है, ठीक। ये आपको समझ में आया होगा। आगे हम बात करते हैं, ये हमने देखा अभी कि Decimal Scale में मैंने आपको बताया वन रेशियो नाइन, ठीक। Centesimal Scale मैंने बताया वन रेशियो नाइन्टी नाइन और 50 मिलीसिमल बताया मैंने वन रेशियो फिफ्टी थाउजेंड, ये मैंने आपको बताया। आप देख रहे होंगे जो वन सब स्केल में कॉमन है और ये जो वन है एग्जैक्टली बताता है part of drug, part of drug किसके बारे में बताता है, ये जो वन है वो किसके बारे में बता रहा है, ड्रग के बारे में बता रहा है, ठीक है ना। और ये आप देख रहे हैं ये डेसिमल में चेंज हो रहा है, 90 और Centesimal में चेंज हो रहा है एंड 50 मिलीसिमल में चेंज हो रहा है। ये वाला जो पार्ट है ये हमें बताता है व्हीकल के बारे में, मतलब पार्ट ऑफ व्हीकल के बारे में बताता है, पार्ट ऑफ व्हीकल के बारे में हमें बताता है कि जो वन है वो हमें किसके बारे में बताता है, ड्रग के बारे में बताता है। और ये हमें जो ये वाला पार्ट है बताता है ड्रग पार्ट ऑफ व्हीकल के बारे में। तो जब हम Decimal Scale का यूज़ करेंगे इसका मतलब उसका प्रिंसिपल क्या है, वन रेशियो नाइन है। इसका मतलब इसमें जो वन पार्ट है हम क्या लेंगे, ड्रग सब्सटेंस लेंगे, एंड जो नाइन पार्ट है वो हमें बताता है व्हीकल। तो नाइन पार्ट हम क्या लेंगे, वो व्हीकल लेंगे। तो यदि मैं वन पार्ट ड्रग सब्सटेंस ले रहा हूँ और नाइन पार्ट व्हीकल ले रहा हूँ, इसका मतलब मैं कौन सी स्केल यूज़ कर रहा हूँ, Decimal Scale यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये सिर्फ जो स्केल हैं हमें ड्रग और व्हीकल के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। ये हमें बताते हैं कि कितनी मात्रा में ड्रग मिलाना है और उसमें कितनी मात्रा में व्हीकल मिलाना है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइन आप याद कर लें कि जो स्केल हैं वो सिर्फ हमें बताते हैं ड्रग की क्वांटिटी एंड व्हीकल की क्वांटिटी। ड्रग की क्वांटिटी और व्हीकल की क्वांटिटी को कितना मिक्स करना है उस बारे में बताते हैं। मिक्स करने के बाद फिर हम क्या करते हैं, पोटेंटाइजेशन करते हैं, चाहे वो हम ट्राइचुरेशन करें, चाहे वो हम क्या करें, सक्शन की प्रोसेस करें। लेकिन स्केल सिर्फ हमें क्या बताता है कि कितनी मात्रा में हमको ड्रग सब्सटेंस मिलाना है और कितनी मात्रा में मुझे क्या बनाना है, मिलाना है, व्हीकल मिलाना है। तो यदि मैं एक परसेंट एक पार्ट ड्रग सब्सटेंस और नाइन पार्ट व्हीकल लेता हूँ तो वो क्या है, Decimal Scale के बारे में बात कर रहा हूँ। यदि मैं Centesimal Scale यूज़ करूँगा तो एक पार्ट क्या लूँगा, ड्रग सब्सटेंस, और 99 पार्ट मैं क्या लूँगा, व्हीकल। यदि मैं एक पार्ट ड्रग सब्सटेंस और उसमें 99 पार्ट क्या मिलाता हूँ, व्हीकल मिलाता हूँ, that means क्या है, ये Centesimal Scale के बारे में बात कर रहा है। एंड यदि मैं एक पार्ट क्या लेता हूँ, ड्रग सब्सटेंस, ऑन 50,000 पार्ट क्या ले रहा हूँ मैं, व्हीकल। 50,000 पार्ट क्या मैं ले रहा हूँ, व्हीकल। ये मुझे क्या बताता है, 50 millesimal scale के बारे में बताता है। ठीक है, आप यहाँ देख रहे होंगे कि जो ड्रग सब्सटेंस का जो पार्ट है वो तीनों स्केल में एक जैसा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है कि तीनों स्केल में ड्रग सब्सटेंस का जो पार्ट है वो क्या है, कांस्टेंट है, हर जगह हमको एक लेना है। लेकिन जो व्हीकल में लाने का जो पार्ट है वो क्या है, वेरी कर रहा है। Decimal Scale में 9 हो गया, Centesimal Scale में कितना हो गया, 99 हो गया, और 50 millesimal scale में कितना हो गया, 50,000 क्या हो गया, व्हीकल हो गया। तो आपको याद रखना है जो स्केल्स होती हैं उसमें ड्रग सब्सटेंस का पार्ट हमेशा कैसा होता है, फिक्स होता है, एंड जो व्हीकल का पार्ट होता है वो वेरी करता है। ठीक है ना। तो कोई वाइवा में क्वेश्चन कर सकता है कि भाई जो स्केल होती हैं उसमें फिक्स क्या होता है, तो आपको बोलना है ड्रग सब्सटेंस का पार्ट कैसा होता है, फिक्स होता है, क्योंकि तीनों में वन वन पार्ट ले रहे हैं। लेकिन जो व्हीकल मिलाने का जो पार्ट हम की बात करते हैं, व्हीकल मिक्स करने की जो बात करते हैं, वो अलग अलग होता है। डेसिमल में 9, Centesimal में 99 और 50 मिलीसिमल में 50,000 होता है। ठीक, आपको ये समझ में आ रहा होगा, मुझे लग रहा है ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ आपका। आगे हम बात करेंगे कि पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस में ट्राइचुरेशन सक्शन की प्रोसेस यूज़ करते हैं, मतलब ये दोनों प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, पोटेंटाइजेशन बोलेंगे। यदि मैं ट्राइचुरेशन वर्ड यूज़ कर रहा हूँ that means क्या बोल रहा हूँ मैं, पोटेंटाइजेशन बोल रहा हूँ। मैं सक्शन बोल रहा हूँ that means किसके बारे में सोच रहा हूँ मैं, पोटेंटाइजेशन बोल रहा हूँ। ठीक है ना। अब आगे एक और कॉन्सेप्ट बताता हूँ मैं आपको कि जब हम ट्राइचुरेशन की प्रोसेस यूज़ करते हैं, ट्राइचुरेशन की जब प्रोसेस यूज़ करते हैं या ट्राइचुरेशन की प्रोसेस में इन तीनों में से कौन-कौन सा पैरामीटर यूज़ करके homeopathic ड्रग बनाई जा सकती है, तो ट्राइचुरेशन वाली जो पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस है, ट्राइचुरेशन वाली जो पोटेंटाइजेशन की जो प्रोसेस है, इसमें Decimal Scale का यूज़ करके एंड Centesimal Scale का यूज़ करके क्या बनाई जाती है, homeopathic medicine बनाई जाती है। जब भी आपको ट्राइचुरेशन की प्रोसेस करना है तो उस प्रोसेस में हमारे पास सिर्फ दो स्केल हैं, एक Decimal Scale है और एक कौन सा स्केल है, Centesimal Scale है। फिर से बोल रहा हूँ, जब कभी मैं ट्राइचुरेशन प्रोसेस करूँगा, ट्राइचुरेशन पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस करूँगा, तो उस प्रोसेस में यदि मुझे homeopathic medicine बनानी है तो उस homeopathic medicine को बनाने के लिए मेरे पास सिर्फ दो ही स्केल होते हैं। वो कौन सा होता है? एक Decimal Scale होता है और एक होता है Centesimal Scale. लेकिन यदि जब मैं सक्शन की प्रोसेस करता हूँ और सक्शन की प्रोसेस में मैं Decimal Scale का भी यूज़ कर सकता हूँ, Centesimal Scale का भी यूज़ कर सकता हूँ एंड 50 millesimal scale का भी यूज़ कर सकता हूँ। इन तीनों स्केल का यूज़ करके सेंटी सक्शन की प्रोसेस से homeopathic medicine बनाई जाती है। यदि कोई पूछता है कि सक्शन की प्रोसेस में कौन-कौन से स्केल का यूज़ कर सकते हैं, या जब भी हम सक्शन का प्रोसेस करने जा रहे हैं तो हमारे पास तीन पैरामीटर्स हैं, डेसिमल, सेंटीसिमल एंड 50 मिलीसिमल। यदि मैं ट्राइचुरेशन यूज़ कर रहा हूँ तो डेसिमल एंड सेंटीसिमल का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है ना। इस प्रोसेस में जब मैं Decimal Scale का यूज़ करूँगा, इस प्रोसेस में जब मैं Decimal Scale का यूज़ करूँगा तो वन पार्ट क्या लूँगा, ड्रग सब्सटेंस, और नाइन पार्ट क्या लूँगा मैं, व्हीकल। यदि मैं ट्राइचुरेशन में Centesimal Scale का यूज़ करता हूँ तो मैं क्या लूँगा, वन पार्ट ऑफ क्या लूँगा, ड्रग सब्सटेंस, और 99 पार्ट क्या लूँगा मैं, व्हीकल ले लूँगा। यदि मैं सक्शन की प्रोसेस करने जा रहा हूँ और इसमें यदि मैं Decimal Scale का यूज़ करूँगा तो one part of drug substance and nine part of vehicle use करूँगा। इसमें भी क्या होगा, सेंटीसिमल में one part of drug substance, 99 part of vehicle and 50 millesimal में क्या होगा, one part of drug substance and 50,000 part of क्या लेना है मुझे, व्हीकल लेना है। अब वो व्हीकल कोई सा भी हो सकता है, चाहे शुगर ऑफ मिल्क हो, एल्कोहल हो, जो मैंने आपको बताया है व्हीकल्स, व्हीकल कोई भी हो सकता है, और मैं भी आपको आगे बताऊंगा। तो ये है बेसिक कॉन्सेप्ट जो आपको आना चाहिए, इसके बिना पोटेंटाइजेशन को समझना बहुत मुश्किल है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। अभी हमने स्टार्ट किया है टॉपिक क्या, Scales Of Potentisation, उसी को हम आगे भी कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना। और उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा एग्जैक्टली पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस, ठीक। आगे देखेंगे, आज के ज़माने में all three scales are used. आज के टाइम में तीनों स्केल्स का, डेसिमल, सेंटेसिमल एंड 50 मिलीसिमल, तीनों स्केल्स का यूज़ किया जाता है for preparation of homeopathic drug या पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस में तीनों स्केल का यूज़ आज के ज़माने में होता है, ठीक है। आगे बात करेंगे जो 50 मिलीसिमल स्केल्स हैं या 50 मिलीसिमल जो स्केल है इज़ रिलेटिवली सेल्डम, मतलब यदि कंपेयर करें तो डेसिमल और Centesimal Scale की तुलना में जो 50 मिलीसिमल है थोड़ी कम मात्रा में या उसे कम यूज़ किया जाता है फॉर पोटेंटाइजेशन। पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस के लिए 50 millesimal process, 50 millesimal, 50 millesimal scale का यूज़ थोड़ा सा कम किया जाता है as compare centesimal and decimal. यदि कंपेयर करेंगे, तीनों का तो कर रहे हैं, लेकिन यदि हम कंपेयर करेंगे तो तीनों में दो स्केल जो सेंटेसिमल और डेसिमल, Decimal Scale और Centesimal Scale जो है उनका यूज़ ज़्यादा होता है और 50 मिलीसिमल का यूज़ थोड़ा सा कम होता है। आगे देखेंगे फ्रेंच। फ्रेंच में जो है वहाँ पर Centesimal Scale का यूज़ ज़्यादा होता है। जो इंग्लिश कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी Centesimal Scale का यूज़ ज़्यादा होता है, लेकिन जर्मनी की बात करेंगे तो जर्मनी में Decimal Scale का यूज़ ज़्यादा होता है। गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है, फ्रेंच में सेंटेसिमल, इंग्लिश कंट्रीज़ में सेंटेसिमल एंड जर्मनी में क्या कौन सा होता है, Decimal Scale का यूज़ मोस्ट कॉमनली होता है। आगे बात करते हैं, सबसे पहले हम लोग देखेंगे Decimal Scale. Decimal Scale या वन रेशियो नाइन, ठीक है ना, Decimal Scale या वन रेशियो नाइन। जो Decimal Scale है इसे सबसे पहले वर्ल्ड में होम्योपैथी में सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था किसने, डॉक्टर कॉन्स्टेंटाइन हेरिंग ने किया था। सी हेरिंग, सी हेरिंग या कॉन्स्टेंटाइन हेरिंग ने, सी हेरिंग या कॉन्स्टेंटाइन हेरिंग ने क्या किया था, सबसे पहले वर्ल्ड में इसे लाया था। तो Decimal Scale को फर्स्ट टाइम होम्योपैथी में इंट्रोड्यूस किसने किया था, वर्ल्ड में होम्योपैथी के लिए किसे इंट्रोड्यूस किया था, और Decimal Scale को किसने, कॉन्स्टेंटाइन हेरिंग ने सबसे पहली बार इसे इंट्रोड्यूस किया था। कब किया था, 1836 में। कब किया था, 1836 में किया था। एंड इसका प्रिंसिपल क्या है, वन रेशियो नाइन। जो वन है वो बताता है पार्ट ऑफ ड्रग को, ड्रग के पार्ट के बारे में बताता है, और जो नाइन है ये हमें बताता है पार्ट ऑफ व्हीकल के बारे में। क्या बताता है हमें, पार्ट और वह पार्ट ऑफ व्हीकल के बारे में। एग्जैक्टली जो है Decimal Scale हमें क्या बताता है, ड्रग और व्हीकल का कितना रेशियो लेना है फॉर पोटेंटाइजेशन। Decimal Scale में क्या बताता है, या स्केल हमें क्या बताएगा, सिर्फ रेशियो बताएगा कि ड्रग का कितना पार्ट लेना है और व्हीकल का कितना पार्ट लेना है फॉर पोटेंटाइजेशन। यदि मुझे कोई पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस करनी है तो मुझे कितनी मात्रा में ड्रग लेना और कितनी मात्रा में व्हीकल लेना है, तो वो मुझे कहाँ से मालूम चलेगा, Decimal Scale का यूज़ करेंगे। यदि मैं Decimal Scale यूज़ कर रहा हूँ तो वो बताता है मुझे उसमें मैं एक पार्ट क्या लूँगा, ड्रग सब्सटेंस लूँगा, और नाइन पार्ट में क्या लूँगा, व्हीकल लूँगा, और इन दोनों को मिक्स करके इन दोनों रेशियो में पार्ट, दोनों पार्ट को लेके, ड्रग पार्ट को एंड व्हीकल पार्ट को लेके मिक्स करके मैं क्या करूँगा, पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस करूँगा। एग्जैक्टली डेसिमल मतलब टेन बताता है हमें, तो वन प्लस नाइन टेन हो जाता है, ठीक है ना। डेसीमीटर टेन, डेसीमीटर मतलब टेन होता है, तो आप याद कर सकते हैं वन प्लस नाइन टेन, इसका ये आ रहा है, ठीक है ना। आगे बात करेंगे potency of this scale content. जब भी इस पोटेंसी में, जब भी इस स्केल में, जब कभी भी हम इस स्केल का यूज़ करके कोई भी मेडिसिन बनाते हैं तो जो मेडिसिन बनती है तो एग्जैक्टली क्या होता है, उसमें ड्रग पावर बनता है। तो जो ड्रग पावर बनता है हम उसे क्या बोल रहे हैं, पोटेंसी। आगे मैं बताऊंगा what is the meaning of potency, तो मैं यहाँ वर्ड यूज़ कर रहा हूँ पोटेंसी। तो जब भी मैं इस स्केल का यूज़ करके जो मैं ड्रग बना रहा हूँ और जो मैं पोटेंसी बना रहा हूँ, जो ड्रग बन रही है मतलब उसमें कोई ना कोई पावर बन रहा है, पोटेंसी बन रही है, पावर बन रहा है, हम उसे क्या बोल दिए, पोटेंसी बोल दिए। तो बताऊंगा मैं वो exactly what is the meaning of potency. तो इस स्केल का यूज़ करके जो हम पोटेंसी बनाते हैं, ठीक है ना, जो भी हम पोटेंसी बनाते हैं उसमें एक बटा दस पार्ट ऑफ ओरिजिनल ड्रग, एक बटा दस पार्ट ऑफ ओरिजिनल ड्रग, जो ओरिजिनल ड्रग का एक बटा दस पार्ट होता है। समझ में आ रहा होगा, एक पार्ट ड्रग है, नाइन पार्ट वो है, तो एक बटा दस पार्ट। गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है, Decimal Scale में जो ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस का कितना पार्ट होता है, तो एक बटा दस पार्ट होता है। जब भी Decimal Scale में आप कोई भी homeopathic medicine बनाएंगे, इस स्केल का यूज़ करके homeopathic medicine बनाएंगे, तो उसमें ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस का कितना कंटेंट होगा, जो ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस है उस ड्रग सब्सटेंस का कितना कंटेंट होगा, एक बटा दस। तो यदि एक बटा दस पार्ट हम बोल रहे हैं, ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस का बोल रहे हैं, तो इसका मतलब है कि इस टाइप के ड्रग को बनाने के लिए कौन सी स्केल का यूज़ किया गया है, Decimal Scale का यूज़ किया गया है, या Decimal Scale का यूज़ करके जो ड्रग सब जो पोटेंसी बनती है उस पोटेंसी में, उस पोटेंसी में ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस का कितना कंटेंट है, एक बटा दस पार्ट। Decimal Scale का यूज़ करके जो भी हमने पोटेंसी बनाई है, यदि उस पोटेंसी में हम बात करेंगे तो ओरिजिनल जो ड्रग सब्सटेंस है उसका कितना पार्ट है, एक बटा दस पार्ट है। ठीक, आगे बात करेंगे, जब भी ये मेडिसिन हम बनाते हैं तो उसके लिए हम उसे डिनोट करते हैं एक्स से या डी से।
कॉमनली हम इसे एक्स से करते हैं और डी से भी करते हैं, लेकिन मोस्ट कॉमनली हम लोग करते हैं एक्स से। यदि हमने एक पावर बनाई तो हम बोल देंगे वन एक्स, दो पावर बनाई तो हमने क्या बोल दिए टू एक्स, तीसरी पावर बनाई तो हमने क्या बोल दिए थ्री एक्स, चौथी बनाई तो हमने क्या बोल दिए six x, sorry four x, पाँच हमने बनाई तो पाँच एक्स, छः हमने बनाई तो सिक्स एक्स, ऐसा लिखा होता है। यदि ये वन एक्स लिखा हुआ है इसका मतलब कौन सी स्केल का यूज़ किया गया है, Decimal Scale का यूज़ किया गया है, इसे एक्स से लिखा जाता है, ठीक है ना। तो इस स्केल को हम लोग कैसे लिखते हैं, एक्स से लिखते हैं या डी से लिखते हैं। गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये जो एक्स है मैं क्या बताता है, Decimal Scale के बारे में बताता है और इसको ऐसा लिखा जाता है, ठीक है ना। आगे देखते हैं यूज़। Decimal Scale का यूज़ हम कहाँ कहाँ करते हैं। सबसे पहले हम लोग करते हैं old method, old method of potentization. Potentization की जो ओल्ड मेथड है, जिसको किसने लिखा था, मास्टर हैनीमैन, हैनीमैन के द्वारा लिखी गई जो ओल्ड मेथड है, उस ओल्ड मेथड में, उस ओल्ड मेथड के द्वारा पोटेंटाइजेशन की जो प्रोसेस होती है, ठीक है ना, या ओल्ड मेथड के द्वारा जो मेडिसिन बनाई जाती है उसमें इस स्केल का यूज़ होता है। तो यहाँ दो चीज़ बन जा रही है, ओल्ड मेथड में यूज़ होता है या कोई बोल दे हैनीमैन मेथड, हैनीमैन मेथड बोल दो या ओल्ड मेथड बोल दो, बात एक ही है। तो आप बोल सकते हैं इसका यूज़ कहाँ होता है, ओल्ड मेथड में या हैनीमैन की मेथड में यूज़ होता है, ठीक है ना। दूसरा बोलेंगे to make lower potency, lower potency छोटी पोटेंसी, लोअर पोटेंसी छोटी पोटेंसी को बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। अभी लोअर पोटेंसी क्या होती है आपको बता दूं, वन से लेके हंड्रेड तक मान लें अपन, तो जो वन है वो लोअर नंबर है, हंड्रेड क्या है, बड़ा नंबर है। तो बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट है। यदि मुझे लोअर पोटेंसी बनानी, मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूँ, वन की बात कर रहा हूँ, टू की बात कर रहा हूँ, थ्री की बात कर रहा हूँ, फोर, तो लोअर पोटेंसी ये होता है। मैं हाई पोटेंसी की बात करूँगा तो क्या होगा, सौ, ninety, nine hundred, more than hundred, उसकी बात करूँगा। तो लोअर पोटेंसी की बात कर रहा हूँ मतलब वन टू थ्री फोर, ये जो लोअर पोटेंसी है उसे बनाने के लिए किसका यूज़ करते हैं, Decimal Scale का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। आगे है to make up to seven x, sorry six x. Most commonly decimal scale में हम बोल रहे हैं जो लोअर पोटेंसी बनाने की बात कर रहे हैं तो वो कॉमनली बनाई जाती है one x, two x, three x, four x, five x and six x. यहाँ तक मोस्ट कॉमनली बनाई जाती है, और भी बनाई जाती हैं लेकिन सिक्स एक्स या अप टू सिक्स एक्स तक ये बनाने में यूज़ होती हैं। आगे बात करेंगे मॉडर्न मेथड। इसका यूज़ मॉडर्न मेथड में होता है या न्यू मेथड, न्यू मेथड में भी यूज़ होता है, मॉडर्न मेथड में भी होता है। किसके लिए, for preparation of mother tincture. Mother tincture को बनाने के लिए यदि मुझे न्यू मेथड से, न्यू मेथड से, मॉडर्न मेथड से मदर टिंचर मुझे बनाना है।
मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, आप याद कर लें। यदि मुझे न्यू मेथड से, मॉडर्न मेथड से मुझे यदि मदर टिंचर बनाना है तो one and only homeopathic world में सिर्फ एक ही स्केल है, इसका नाम क्या है? Decimal scale. जब कभी भी हम न्यू मेथड से मदर टिंचर फॉर्म करेंगे, मदर टिंचर भी एक homeopathic medicine है, आगे बताऊंगा मैं आपको एग्जैक्टली क्या होता है। तो मदर टिंचर को न्यू मेथड से बनाना है तो हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही स्केल का यूज़ होता है homeopathic वर्ल्ड में, one and only decimal scale. तो Decimal Scale का यूज़ करके हम लोग क्या करते हैं, न्यू मेथड में मदर टिंचर बनाने की बात करते हैं। जब भी हम न्यू मेथड की बात कर रहे हैं, न्यू मेथड से मदर टिंचर बनाने की बात कर रहे हैं, मतलब कौन सी स्केल की बात कर रहे हैं हम लोग, Decimal Scale के बारे में हम लोग सोच रहे हैं। तो ये एक कंप्लीट कॉन्सेप्ट है किसके बारे में, Decimal Scale के बारे में। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ओल्ड मेथड में, हैनीमैन मेथड में Decimal Scale, लोअर पोटेंसी के लिए decimal scale, up to six X decimal scale, और मदर टिंचर न्यू मेथड में Decimal Scale, ठीक है ना। एंड एक्स डी से करते हैं। जब भी Decimal Scale में जो पोटेंसी बनेगी उसमें ओरिजिनल क्रूड सब्सटेंस का कितना पावर होगा, कितना कंटेंट होगा, एक बटा दस होगा, वन ऑब्लिक टेन होगा, ठीक है ना। इसमें वन रेशियो नाइन का प्रिंसिपल होता है, वन पार्ट ड्रग सब्सटेंस को नाइन पार्ट व्हीकल को बताता है, ठीक है ना। 1836 में ये आया था और इसको इंट्रोड्यूस किसने किया था, डॉक्टर कॉन्स्टेंटाइन हेरिंग ने किया था। ये पूरे के पूरे जो जो मैंने आपको बताया है गवर्नमेंट जॉब में मोस्ट टाइम भी वाइवा के क्वेश्चन में भी आ सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं Centesimal Scale. जो Centesimal Scale है या हम इसे क्या बोलते हैं, वन रेशियो नाइन्टी नाइन। इसे इंट्रोड्यूस किया था सैमुअल हैनीमैन, हैनीमैन के द्वारा, मास्टर हैनीमैन के द्वारा, मास्टर के द्वारा फर्स्ट टाइम जो होम्योपैथी में जो Centesimal Scale है इसे इंट्रोड्यूस किया था उन्होंने, मास्टर हैनीमैन ने, सैमुअल हैनीमैन ने, ठीक है। किस में किया था, fifth edition of Organon of medicine. काय में बताया था उन्होंने इसके बारे में सबसे पहली बार, fifth edition of Organon of medicine. Organon of medicine का जो पांचवा एडिशन है उसमें इसे फर्स्ट टाइम दिया था। और ये जो पांचवा एडिशन कब आया था, 1833 में आया था, 1833, 1833 में ये जो फिफ्थ एडिशन था इसे इंट्रोड्यूस किया गया था। और इसमें, इसमें मास्टर हैनीमैन ने पहली बार Centesimal Scale का या वन रेशियो नाइन्टी नाइन के बारे में डिस्कस किया था। और इस फिफ्थ एडिशन में जो ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन जो बुक है, ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन क्या एक बुक है, इस बुक का जो पांचवा एडिशन है जो 1833 में क्या हुआ, पब्लिश हुआ, तो इस बुक के 270 एफोरिज्म कहाँ पर लिखा है उसने, उन्होंने, सॉरी, उन्होंने कहाँ लिखा है, उन्होंने इसे कहाँ लिखा है, 270 नंबर के एफोरिज्म में, 270 एफोरिज्म पर, 270 नंबर वाले एफोरिज्म में इसे उन्होंने क्या किया है, लिखा है। किसे, Centesimal Scale के बारे में या वन रेशियो नाइन्टी नाइन के बारे में उन्होंने लिखा है। तो डॉक्टर सैमुअल हैनीमैन ने इंट्रोड्यूस किया, किसमें बताया और पहली बार कब आया ये, ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन की फिफ्थ एडिशन में आया, 1833 में आया और 270 एफोरिज्म में ये लिखा हुआ है। चारों के चारों गवर्नमेंट जॉब के क्वेश्चन। इसका कॉन्सेप्ट क्या है, one ratio ninety nine, one part of drug substance और नाइन्टी नाइन क्या बताता है, पार्ट ऑफ व्हीकल, व्हीकल के बारे में बताता है। यदि हम वन पार्ट ड्रग सब्सटेंस और 99 पार्ट व्हीकल लेते हैं, इन दोनों को मिक्स करके यदि मैं पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस करता हूँ, इन दोनों के रेशियो को यूज़ करके पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस करता हूँ, तो कौन सी स्केल यूज़ कर रहा हूँ, Centesimal Scale यूज़ कर रहा हूँ। तो पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस में ये मुझे क्या बता रहा है, ड्रग सब्सटेंस और व्हीकल को कितने अनुपात में मिलाना है, कितने रेशियो में मिलाना है, इस बारे में सिर्फ हमें इंफॉर्मेशन दे रहा है और कुछ भी नहीं बता रहा है। तो स्केल सिर्फ हमें क्या बताता है, किस रेशियो में हमें क्या मिलाना है ड्रग सब्सटेंस एंड व्हीकल को, वो हमें बताता है, ठीक है ना। इसमें जो भी पोटेंसी बनती है उसमें ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस का कितना पार्ट होता है, एक बटा सौ पार्ट होता है। इसमें जो भी मेडिसिन बनती है उसमें ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस का, जो ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस होगा उसका कितना कंटेंट होगा। यदि हम बोलेंगे Centesimal Scale में बनने वाली जो मेडिसिन है उसमें ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस का कितना आ, कंटेंट है, तो एक बटा सौ कितना है, एक बटा सौ होता है। आगे बात करेंगे, इसे हम सी ऐसा लिखते हैं या हम इसे क्या लिखते हैं, सी एच ऐसा करके लिखा जाता है। One C, two C, three C ऐसा लिख सकते हैं, या one C H, two C H, three C H ऐसा लिखा जाता है। तो जब भी सी एच लिखा है, सी लिखा है, वो हमें क्या बताता है, Centesimal Scale में बनी हुई ड्रग के बारे में बताता है। एक अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने में जा रहा हूँ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्लिनिकल कॉन्सेप्ट हमें बताता है। कई बार स्टूडेंट पूछते हैं कि सर इसमें तो कोई पोटेंसी लिखी नहीं है, मतलब पोटेंसी के बाद कुछ लिखा हुआ नहीं है, ये कौन सी स्केल ने बना है हमें नहीं पता है, कैसे हम पहचानेंगे। कई बार वो कंफ्यूज हो जाते हैं, बता नहीं पाते हैं या गलत स्केल के बारे में बोल देते हैं। तो आपको याद होना चाहिए कि यदि कोई भी पोटेंसी, कोई भी पोटेंसी, चाहे वो एक लिखा है, एक पोटेंसी, दो पोटेंसी, तीन पोटेंसी लिखा है, और किसी भी पोटेंसी के बाद कोई भी सफिक्स नहीं लगा हुआ है, कोई भी पोटेंसी के बाद ना तो एक्स लिखा है ना सी लिखा है, कुछ भी नहीं लिखा है, सिर्फ वन लिखा है, सिर्फ टू लिखा है, सिर्फ थ्री लिखा है, सिर्फ हंड्रेड लिखा है, और उसके बाद कोई भी।
कोई भी मतलब सफिक्स नहीं लिखा है, लाइक सी, सी एच या डेसिमल की बात करें एक्स नहीं लिखा है, कुछ भी नहीं लिखा है, सिर्फ नंबर लिखा है। तो जब कभी ऐसा लिखा हुआ है तो हमको समझना है कि ये कौन सी स्केल में बनी है, सिर्फ और सिर्फ किसमें बनी है, Centesimal Scale में बनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, यदि कोई भी मेडिसिन के पावर के बाद कुछ भी नहीं लिखा हुआ है यहाँ पर और ये सिर्फ हमको लिखा दिख रहा है, तो हमें क्या समझना है कि वो कौन सी स्केल में बनी है, वो सिर्फ हमको इंडिकेट करती है Centesimal Scale के बारे में बताती है। किसके बारे में बताती है हमें? Centesimal Scale के बारे में बताती है। तो आज के बाद आप समझ जाएं कि यदि हमने कोई मेडिसिन देखी है और उसके सामने सिर्फ लिखा है थर्टी, उसके सामने लिखा है टू हंड्रेड, उसके सामने लिखा है सिर्फ सिक्स, सिक्स लिखा हुआ है, ओनली सिक्स लिखा हुआ है, ओनली थर्टी लिखा हुआ है, ओनली टू हंड्रेड लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो, तो हम इसे क्या बोलेंगे, क्या समझेंगे हम लोग उसे कि वो काय में बनी है, Centesimal Scale का यूज़ करके बनी है। और उसमें जो मेडिसिन बनाते समय जो उसमें और ड्रग सब्सटेंस और व्हीकल का जो रेशियो लिया गया वो कितना है, वन रेशियो नाइन्टी नाइन लिया गया। आगे देखते हैं यूजेस। इसका यूज़ भी होता है ओल्ड मेथड में, हैनीमैन के मेथड में, फॉर प्रोसेस ऑफ पोटेंटाइजेशन, ठीक। इसका यूज़ होता है हाई पोटेंसी बनाने। मोस्ट टाइम भी आप नोट कर लें, Centesimal Scale यूज़ की जाती है हाई पोटेंसी बनाने में, Decimal Scale यूज़ की जाती है लो पोटेंसी बनाने में। Centesimal Scale जो है has been discarded by new official pharmacopoeia. New official pharmacopoeia ने इसे डिस्कार्ड कर दिया है, यूज़ करने से मना कर रहा है, उसे यूज़ करने से रोकने की बात करता है, डिस्कार्ड कर दिया है। क्यों? क्योंकि due to uniformity of drug strength ten percent, क्योंकि इसमें जो भी मेडिसिन बनती है उसका जो ड्रग स्ट्रेंथ है वो कितना होता है, टेन परसेंट होता है। उस कारण से न्यू ऑफिशियल homeopathic फार्माकोपिया ने इसे क्या कर दिया है, डिस्कार्ड कर दिया है, ये बताया गया है। लेकिन इसका यूज़ क्या है, ओल्ड मेथड में एंड फॉर हाई पोटेंसी बनाने के लिए होता है, ठीक है ना। न्यू मेथड में इसका यूज़ नहीं हो रहा है। न्यू मेथड में मदर टिंचर बनाने के लिए किस मेथड का यूज़ होता है, Decimal Scale का यूज़ होता है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है किसका, Centesimal Scale का, जो आपको आना चाहिए और गवर्नमेंट जॉब के हिसाब से एग्जाम में शॉर्ट नोट के हिसाब से मोस्ट मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं थर्ड नंबर का scale, 50 millesimal scale. 50 millesimal scale या वन रेशियो फिफ्टी थाउजेंड, ये इसका प्रिंसिपल है, ठीक है। इसे also called L M scale, Also called L M scale. हम इसे क्या बोलते हैं? एल एम स्केल भी बोलते हैं। कौन सा स्केल? एल एम स्केल बोलते हैं, ठीक है ना। Introduced in sixth edition of Organon of Medicine. Organon of Medicine के छठवें एडिशन में, ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन के छठवें एडिशन में इसको क्या किया गया था? फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया गया था। और ये जो सिक्स्थ नंबर का जो ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन का जो एडिशन था ये 1921 में पब्लिश किया गया था। और ये जो एल एम पोटे एल एम स्केल या 50 millesimal scale के बारे में जो सिक्स्थ एडिशन में बताया गया था वो कौन से एफोरिज्म में बताया गया था? 270। फिर से याद करें आप कि इसे इसके बारे में सिक्स्थ एडिशन में लिखा गया था, इसके बारे में उसमें भी कौन से नंबर पे एफोरिज्म नंबर में लिखा गया था? 270 में लिखा गया था। इस सिक्स्थ एडिशन को कब इंट्रोड्यूस किया गया था, मतलब वर्ल्ड में कब पब्लिश किया गया था? 1921 में पब्लिश किया गया था, ठीक है ना। और ये जो पब्लिश हुआ था 1921, एग्जैक्टली हैनीमैन के 78 ईयर आफ्टर डेथ, हैनीमैन के 78 डेथ के 78 ईयर हो जाने के बाद, हैनीमैन के डेथ के 78 ईयर हो जाने के बाद, हैनीमैन के डेथ के डेथ हो गई, 78 ईयर हो चुके, उसके बाद 1921 में sixth edition of Organon of Medicine को पब्लिश किया गया और जिसमें पहली बार देखा गया 50 millesimal scale के बारे में देखा गया, और वो भी कहाँ पर लिखा था उस बुक में? 270 एफोरिज्म में लिखा हुआ था। आगे बात करते हैं, this name was not given by master Hahnemann. Underline कर लें, गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है, वाइवा क्वेश्चन है कि 50 millesimal scale जो नाम है ये हैनीमैन के द्वारा नहीं दिया गया है, ये हैनीमैन के द्वारा नहीं बोला गया है, ठीक है ना। लेकिन इस नाम को फर्स्ट टाइम किसने दिया? Doctor Peer Smith, doctor Peer Smith ने दिया था जेनेवा। जेनेवा के डॉक्टर पीर स्मिथ जो थे उन्होंने, डॉक्टर पीर स्मिथ जो थे उन्होंने पहली बार इसका जो नाम फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया, या पहली बार इसका जो नाम है 50 millesimal scale जो नाम है किसने दिया? पीर स्मिथ ने दिया था जेनेवा के। ये आपको याद होना, हैनीमैन ने दी, नहीं दिया, इन्होंने दिया था। आगे बात करेंगे, हैनीमैन ने इन्हें इसको क्या बोला था? न्यू मेथड बोला था। क्या बोला था उन्होंने इसे? न्यू मेथड बोला था। इन्होंने बोला था रिन्यूड Dynamisation.
renewed, renewed dynamisation. Dynamisation क्या है? पोटेंटाइजेशन का एक और नाम, पोटेंटाइजेशन का एक और नाम क्या होता है? Dynamisation. आज के बाद आप याद कर लें, Dynamisation बोल दूं या पोटेंटाइजेशन बोल दूं, बात एक ही है। Dynamisation पोटेंटाइजेशन बात एक ही है, ठीक है ना। तो इन्होंने बोला था न्यू मेथड और क्या बोला था? एज अ रिन्यूड Dynamisation. किस एफोरिज्म बोला था? 161 सिक्स्थ एडिशन के, सिक्स्थ एडिशन के एक सौ इकसठवां जो एफोरिज्म नंबर है उसमें उन्होंने क्या बोला? न्यू मेथड बोला या रिन्यूड Dynamisation के बारे में उन्होंने इसे बोला। आगे बात करेंगे 132 एफोरिज्म के फुट नोट पे इन्होंने बताया कि new altered but perfected method, perfected method उन्होंने बताया 132 नंबर के एफोरिज्म में, सिक्स्थ एडिशन के 132वें एफोरिज्म पे हैनीमैन ने क्या बोला? New altered, alterated, new alterated but perfected method, new dynamisation method. इसे उन्होंने क्या बोला? New dynamisation method. तो न्यू Dynamisation मेथड इस वर्ड को उनने सिक्स्थ एडिशन के एक सौ बत्तीसवीं वन थर्टी टू एफोरिज्म में बोला, ठीक है ना। एंड 161 पे क्या बोला उन्हें? रिन्यू Dynamisation. आपको याद रखना है, गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन हो सकता है कि भाई 161 एफोरिज्म पे हैनीमैन ने क्या बोला, क्या बोला? रिन्यू Dynamisation के बारे में बोला। रिन्यू Dynamisation क्वेश्चन आ सकता है, कौन से एफोरिज्म में बोला? 161 में। कौन से एडिशन में बोला? सिक्स्थ एडिशन में बोला। वैसे ही 132 एफोरिज्म में क्या बोला उनने? न्यू Dynamisation बोला। ये एक वर्ड उन्होंने क्या किया? New altered but perfect method बोला, ठीक है ना। या new meth altered but perfect method, ये कौन से एफोरिज्म में बोला है? 132 पे बोला है। न्यू Dynamisation मेथड कहाँ बोला है? 131 पे बोला है। कौन से एडिशन में बोला है? सिक्स एडिशन में बोला है। गवर्नमेंट जॉब क्वेश्चन यहाँ से बनता है, ठीक है ना। ये दोनों मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है। आगे detail of this method was incorporate six, six edition में। हमेशा याद रखना है 50 मिलीसीमल के बारे में जो भी डिटेल है वो काय में दिया हुआ है। न्यू मेथड जो है Dynamisation की जो न्यू मेथड है वो काय में डिटेल दिया है, पूरा का पूरा डिटेल किसमें दिया है? Six edition of Organon of medicine में दिया है। Potency prepared under this method, इस मेथड में जो पोटेंसी बनाई जाती है उसे हम क्या बोलते हैं? 50 मिलीसीमल पोटेंसी बोलते हैं, या एक और नाम होता है एल एम पोटेंसी, इसको एल एम पोटेंसी भी बोलते हैं। 50 मिलीसीमल पोटेंसी बोल दें या एल एम पोटेंसी भी बोल दें, 50 मिलीसीमल पोटेंसी बोल दें या कौन सी पोटेंसी बोल दें, एल एम पोटेंसी हम इसे बोलते हैं। इसका जो रेशियो होता है वन पार्ट क्या बताता है, वन रेशियो हाँ, 50,000, तो वन पार्ट क्या बताता है ड्रग सब्सटेंस के बारे में, 50,000 पार्ट जो बताता है व्हीकल के बारे में बताता है। वही कॉन्सेप्ट है कि जब हम 50,000 पार्ट व्हीकल का लेंगे और एक पार्ट ड्रग का लेंगे, दोनों को मिक्स करते हैं और पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस करते हैं। तो जब हम प्रोसेस कर रहे हैं और उसमें हम जो 50 मिलीसीमल स्केल का यूज़ करें, सिर्फ हम वो क्या बताएगा, व्हीकल कितना रेशियो में लेना है और ड्रग सब्सटेंस कितने रेशियो में लेना है, दोनों को मिक्स करके हम लोग क्या करते हैं, पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस को करते हैं। एंड नेक्स्ट है मटेरियल पार्ट ऑफ मेडिसिन। इसमें जो मेडिसिन का जो मटेरियल है, जो, जो ओरिजिनल ड्रग सब्सटेंस का जो मटेरियल है या ओरिजिनल पार्ट जो है वो कितने गुना कम हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, 50 गुना, 50 गुना कम हो जाएगा, ठीक है ना। In each degree material part of medicine, जो मेडिसिन का जो मटेरियल पार्ट है वो कितना डिक्रीज होता है, 50 गुना हो जाता है, क्योंकि इसमें हम लोग क्या मिला रहे हैं, 50% क्या मिला देते हैं, 50,000 क्या मिलाते हैं, व्हीकल मिलते हैं, मिलाते हैं, इसलिए वो पचास फिफ्टी थाउजेंड टाइम क्या हो जाएगा, उसका जो मेडिसिनल, जो मेडिसिन का जो मेडिसिनल पार्ट है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। कोई पूछता है 50 मिलीसीमल पोटेंसी में या 50 मिलीसीमल स्केल में जो मेडिसिनल, जो मेडिसिन का जो मेडिसिनल पार्ट है वो कितना गुना, कितना गुना कम हो गया है, वो 50,000 गुना कम हो गया, 50,000 गुना कम हो गया है, टाइम गुना टाइम कम हो गया है, ठीक है ना। In each degree of dynamisation, जितनी पोटेंसी बढ़ती जाएगी उसी के अनुसार हर बार वो 50-50 क्या हो जाएगा, कम होते जाएगा। तो ये है आपका 50 मिलीसीमल स्केल, ठीक है। थोड़ा पार्ट इसमें और आगे बचा है, मैं आपको आगे बताता हूँ। हम देखते हैं 50 मिलीसीमल स्केल में 50 मिलीसीमल स्केल को कैसे शो किया जाता है, मतलब इसमें जो मेडिसिन बनती है उसके बाद हम उसे कैसे लिखते हैं। इंडिया और बांग्लादेश में zero by one, zero by two, zero by three, zero by four, zero by five ऐसा लिखा जाता है, ठीक है ना। जैसे हमने बताया था कि सेंटीसिमल Decimal Scale में हम एक्स लिख रहे थे वन एक्स, Centesimal Scale में हम लिख रहे थे वन सी या वन सी एच, वैसे ही हम लोग लिखेंगे इसे क्या, zero by one, zero by two, zero by three, zero by four, या M oblique one, N by two या N by one, sorry M by one, M by two, M by three, M by four, ठीक है ना। M by one, M by two, M by three, M by four ऐसा लिखते हैं। वेस्टर्न कंट्रीज़ की बात करेंगे तो one by zero, two by zero, two by three, three by zero, four by zero ऐसा लिखा जाता है। यदि मास्टर हैनीमैन की बात करें, हैनीमैन ने क्या लिखा है इसे zero by one, zero by two, zero by three, zero by four. India और मास्टर हैनीमैन ने बिल्कुल वैसे ही हम मास्टर हैनीमैन को हम लोग फॉलो करते हैं। इंडिया में जो है मास्टर हैनीमैन को ही फॉलो किया था जीरो बाई वन, मास्टर हैनीमैन ने वही बोला। आगे बात करेंगे हम लोग एल एम, इसे बोलते हैं L M by one, L M by two, L M by three, L M by four ऐसा भी लिखा जाता है, ठीक है ना। हमने बोला था इसे एल एम पोटेंसी भी बोलते हैं, एल एम स्केल भी बोलते हैं, तो उससे ये वर्ड आया है। एल मतलब होता है 50 और एम मतलब होता है मिलीसीमल। इसमें जो एल है वो 50 को बताता है, एम किसको बताता है, मिलीसीमल को। गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है।
रोमन में वन टू थ्री फोर ऐसा लिख दिया जाता है। और हर जगह आप देख रहे होंगे यहाँ पर जीरो आ रहा है। ये जीरो का मतलब क्या होता है exactly? Poppy size globules. Poppy size globules most important government job question है। जो जीरो है वो क्या बताता है? पॉपी साइज साइज के एकदम छोटे छोटे पॉपी साइज के जो ग्लोब्यूल्स में बनाए जाते हैं, तो जीरो में बताता है पॉपी साइज ग्लोब्यूल्स को बताता है, और जो वन है वो उसके पावर को बताता है, ठीक है ना। तो पॉपी साइज ग्लोब्यूल वन पावर में, poppy size globule two power में, poppy size globule third power में, poppy size globule fourth power, ये हमें बताता है। तो ये कंप्लीट कॉन्सेप्ट हुआ 50 millesimal scale के बारे में। हमने देखा सेंटेसिमल से, हमने देखा पहले डेसिमल, सेंटेसिमल एंड 50 मिलीसिमल। ये तीनों स्केल का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है आपको आना चाहिए। गवर्नमेंट जॉब के हिसाब से आईएमपी है एंड जो एग्जाम्स होते हैं उसमें भी ये शॉर्ट नोट्स में आ सकता है, ठीक है ना। अब इसके बाद हम लोग चालू करेंगे पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस, वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताता हूँ।